हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, मैं हूँ सिम्मी। तो फ्रेंड्स, आज मैंने मदर्स डे पे बहुत ही स्पेशल और यूनिक रेसिपी बनाई है, जो कि माँ को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो हम अपने हाथों से कुछ बनाए हैं माँ के लिए, तो आइए देखते हैं फ्रेंड्स इसे कैसे बनाते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया फ्रेश क्रीम और टूटी फूटी ग्रीन कलर और रेड कलर। यहाँ पर मैंने दूध की मलाई ली है और पिसी हुई चीनी, ये घर की फ्रेश मलाई दूध की है। और यहाँ पर लिए हैं ब्रेड स्लाइस, तो हम इसको कट करेंगे। इसके किनारों को हम अच्छी तरह से कट कर लेंगे। अपने हाथों से अपनी माँ के लिए इसे ज़रूर बनाइए, उन्हें बहुत अच्छा लगेगा। तो देखिए मैंने किनारों को अच्छी तरह से निकाल लिया है। तो हम बनाना स्टार्ट करते हैं। बहुत ही यूनिक रेसिपी है और घर के सामानों से फटाफट बनकर तैयार होती है। तो हम क्रीम को ऊपर से लगाएंगे, चारों तरफ से हम अच्छी तरह से लगा देंगे और ऊपर से डालेंगे पिसी चीनी। इसी तरह से हम एक एक करके ब्रेड पे लगाते जाएंगे। ये रेसिपी अपने किचन में आप ज़रूर बनाइए, आपके माँ को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। अपने हाथों से आप बनाकर खिलाइए मदर्स डे पे, उन्हें बहुत अच्छा लगेगा। तो इसी तरह से हम बनाएंगे इसको। बहुत इजी रेसिपी है, इसे बच्चे भी बना लेंगे। तो देखिए मैंने पूरे ब्रेड को अच्छे से मलाई से कोट कर दिया है। तो उसी कटोरी में हम लेंगे फ्रेश मलाई और पिसी हुई चीनी दो चम्मच और अच्छे से मिला लेंगे उसको। यकीन मानिए इतनी लाजवाब रेसिपी है, जब आप खाएंगे तब आप वाह वाह करेंगे, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो अपनी माँ के लिए आज एक रेसिपी, तो अपनी माँ के लिए ये रेसिपी ज़रूर बनाइए मदर्स डे पे, उन्हें बहुत अच्छा लगेगा। तो हम क्रीम से जो है चारों तरफ इसे कोट कर देंगे। तो देखिए मैंने चारों तरफ अच्छे से कवर कर दिया क्रीम से।
आप इसे अपने बच्चों के लिए भी बनाइए, बहुत उन्हें पसंद आएगा। तो ऊपर से थोड़ा गार्निश करेंगे टूटी फूटी से। और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे लिया चोको चिप्स और थोड़ा सा कलरफुल भी लिया है। तो हम सभी से अच्छे से सजा देंगे। पेस्ट्री बोलिए या केक बोलिए, कुछ भी बोलिए, बहुत ही लाजवाब रेसिपी है। और इसे जो है अपने किचन में आप बनाइए, एंजॉय करिए। और इस मदर्स डे पे तो ज़रूर बनाइए रेसिपी। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी मेरी ये रेसिपी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करिएगा। और जो भी मेरे चैनल पर नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।